अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन, कैसे हैं सब लोग? कि ना सब लोग ठीक ठाक होंगे और खुशबाश होंगे। आज मैं भी बहुत खुश हूँ क्योंकि मैंने आज किया है जी बड़ा फ़ायदे का सौदा, तो वो सौदा मैं आपको <laughs> दिखाने लगी हूँ। यहाँ पर जी मैं कुछ शॉपिंग करके आई थी, थोड़ी थोड़ी सी करके शॉपिंग कर रही हूँ। ईद पे ज़ाहिर बात है आपको पता है कि ईद के लिए थोड़ी थोड़ी शॉपिंग करनी होती है। कपड़ों से ज़्यादा ना मुझे बर्तनों का शौक़ है, तो यहाँ पे जी मैं लेकर आई थी बेकिंग ट्रेस। अच्छा जी, यही बेकिंग ट्रेस जो है ना दराज पे जितने की मिल रही हैं, मैं यहाँ पे पिक्चर आपके साथ अटैच कर देती हूँ। और ये मुझे मिली है जी टू फिफ्टी की, फाइव हंड्रेड की मुझे दो मिली हैं और सेम पैकिंग है, सेम सब चीज़ें हैं। अब यार पता नहीं <laughs> क्या चक्कर है, बहरहाल इसको ओवन में यूज़ करके देखूंगी कि क्या बनता है, लेकिन मुझे तो बहुत अच्छी लगी हैं और जो चीज़ मुझे चाहिए थी वो मुझे मिल गई। तो मतलब नॉर्मल अगर आप मार्केट से चीज़ें ख़रीदते हैं ना, जो लोकल मार्केट होती हैं, वहाँ आपको कुछ प्राइस कम में मिल जाती हैं। और वैसे भी अगर ईद के लिए कोई ज़रूरी सामान चाहिए ना तो बेहतर हम ईद से कुछ पहले ले लें, वरना महंगाई का तूफ़ान तो आप लोग को पता ही है कि क्या हाल होने वाला है। और ये मैंने वन डॉलर से ली थी टू बॉटल्स, मतलब टू हंड्रेड की टू बॉटल्स थी। तो मतलब कुछ भी डालने के लिए आपको पता है जो बॉटल्स हैं वो कम ही पड़ती हैं घर में। और ये मैंने लिए थे जी ये छोटे छोटे से चिमटे, चिमटे बोलते हैं इसको, ये बारबेक्यू वगैरह के लिए, तो ये मैं एक ले आई थी, तो मुझे बड़े प्यारे लग रहे थे। तो थोड़ी थोड़ी करके जो है ना मैं अपनी चीज़ें जो है वो इस तरीके से बनाए जा रही हूँ माशाल्लाह से। और यहाँ पे जी मुझे ये एक चाहिए था जी, ये डबल टेप के साथ लगा होता है, मुझे किचन में लगाना था इसको, कि मैं भी आपको आगे चल के दिखाती हूँ कि इससे मैं क्या करूँगी। अच्छा, यहाँ मैंने ले लिए थे गिलास, और जो दूसरे शैम्पेन वाले गिलास होते हैं ना वो मेरे पास ऑलरेडी हैं। और वो ना असल मसला पता है क्या है कि जब घर में ज़्यादा सारे बच्चे गेस्ट वगैरह होते हैं ना, तो फिर वो वाले गिलास जो है वो कैरी करना थोड़े मुश्किल होते हैं। तो मैंने सिंपल वाले जो गिलास है ना, वैसे भी जो छोटे वाले गिलास होते हैं ना, इसको आप बेड पर भी रख सकते हैं। मतलब जितना लंबा ग्लास होता है ना साइज़ में, तो उसको संभालना बड़ा मुश्किल हो जाता है, तो मैं इसलिए छोटे वाले ग्लास लेती हूँ। अच्छा जी, यहाँ मैंने ना डबल टेप वाला जो ये था ना ये लगा लिया है, इससे काफ़ी सारी चीज़ें जो है ना आपकी हैंग हो जाती हैं और काफ़ी चीज़ें ऑर्गेनाइज हो जाती हैं किचन में। तो छोटे से किचन के लिए काफ़ी अच्छी चीज़ है।
क्या कर रही हो भैया?
आलू चाहिए।
आलू चीर रही? क्यों
वैसे
ऐसे क्यों?
मुझे भी मम्मा के साथ हेल्प कराना अच्छा लगता है।
हेल्प करवाना अच्छा लगता है मम्मा के साथ? माशाल्लाह, शाबाश, मेरी बेटी बहुत अच्छी है, मम्मा के साथ बहुत सारे काम करवाती है ना। क्या बनाऊँ आज आलू का? क्या बनाऊँ? चिप्स बना लूँ? चलो सही।
अच्छा जी, यहाँ पे माशाल्लाह ना मेरी कोशिश होती है कि मैं अपनी बेटी के छोटे छोटे क्लिप्स लेती रहा करूँ, तो उससे ना बड़ी प्यारी मेमोरीज़ जो हैं वो यूट्यूब पे भी सेव होती रहती हैं। और मेरी बेटी माशाल्लाह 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 मेरे साथ हेल्प भी करवाती है, बॉटल्स भी भरवा देती है। और मैं शुरू से उसको आदत डाल रही हूँ, खाली बेटी को नहीं बेटे को भी, कि छोटे छोटे काम जो है ना वो अपने मम्मा के साथ पापा के साथ हेल्प करवाया करें ताकि बच्चों के अंदर ये चीज़ पैदा हो कि माँ बाप के साथ हेल्प करवानी चाहिए ताकि उनको आगे भी मुश्किल ना हो और हमें भी कल को मुश्किल ना हो। किसी भी टाइम इंसान की कभी तबीयत ख़राब है, कोई मसला है तो बच्चे काम आ सकते हैं। तो ये चीज़ें थोड़ी थोड़ी बच्चों को सिखानी चाहिए। यहाँ पे मैंने जो है ना बना रही थी मैं पास्ता, इतना मज़े का पास्ता बना था और मैं इस टाइम वॉइस ओवर कर रही हूँ ना, आप यकीन करें मेरे मुंह में पानी आ रहा है। बहुत मज़े का पास्ता बना था। आलू जो है वो मेरी बेटी ने छील दिए थे और मैंने भी साथ छिलवा दिए थे। तो कटर का जो है ना, ये कटर जो है थोड़ा सेफ़ है और वो इस तरीके से छीलती है कि मतलब कोई मसला नहीं होता। वैसे तो मैं काफ़ी मना करती हूँ उसको ये काम से, लेकिन उसे बहुत ज़्यादा शौक़ है आलू, खीरा और गाजर जो है ना उसको छीलने का इस कटर से। छुरी आज तक मैंने उसके हाथ में नहीं दी है और ना ही बच्चों के हाथ में छुरी देनी चाहिए। तो यहाँ पर मैंने गोल गोल जो है ना बच्चों के लिए बना ली थी। आलू के कतली पकौड़े जो होते हैं ना, बहुत ही मज़े के लगते हैं ये। तो ये तो मैं रोज़ भी बना लूँ ना तो बच्चे मैं कहती हूँ रजते ही नहीं हैं इससे माशाल्लाह से। तो यहाँ पे मैं बना रही थी पास्ता। अच्छा पास्ता में मैंने क्या चीज़ डाली है वो भी मैं आगे चल के आपको दिखाती हूँ, जो बड़ी ज़बरदस्त डाली है, बड़ा मज़ा आया मुझे उसको डाल के ना, वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। कोलसन का पास्ता था, हाफ़ पैकेट था क्योंकि हाफ़ पैकेट भी काफ़ी रहना था, हस्बैंड खाते नहीं हैं, मैंने और मेरे बेटों ने ही खाना था। तो ये जी हम आ गए हैं छत पे।
देखा माशाल्लाह माशाल्लाह, ये देखो माशाल्लाह कितना प्यारा लग रहा है।
वैसे यकीन नहीं आ रहा कितने सारे बग गए।
यकीन नहीं आ रहा आपको?
नहीं नहीं मेरी मामा ने बाहर करने लगा था, देखो कितने सारे उग गए।
माशाल्लाह माशाल्लाह, आपको यकीन क्यों नहीं हो रहा? आप भी काफ़ी दिनों बाद छत पे आई हो इसलिए। हम्म चलो माशाल्लाह, अब मैं आपके लिए वो बना रही हूँ ना पास्ता, उसमें डालते हैं चल के नीचे, ठीक है? चलो नीचे चलें।
अच्छा जी माशाल्लाह माशाल्लाह, मैंने कल आपके साथ शेयर किया था जी ये पालक और हरी मिर्चें। इसमें ना एक मेरे बेटे ने हरी प्याज, प्याज जो सिंपल वाली होती है वो मट्टी में दबा दी, तो इससे इतनी प्यारी हरी प्याज जो है वो ग्रो कर गई। तो मैंने सोचा कि आज पास्ता उसी से बनाती हूँ। तो स्पेशली मैं पहले जाके मोबाइल उतारा मैंने ट्राईपोड से, फिर जाके मैं ऊपर लेके गई और रोज़े में ना मेरी सांस ऊपर नीचे हो गई थी छत पर जाके, पर मैंने कहा कोई बात नहीं, आप लोगों के लिए इतना तो करना बनता है, तो आप लोगों के साथ भी शेयर करती हूँ। यहाँ मैंने जो ग्रीन अनियन को कट करके डाल दिया था, बहुत ही प्यारी खुशबू आ रही थी और फ्लेवर इतना मज़े का आया था ना, आप यकीन करें जो फ्रेश चीज़ होती है ना उसका मज़ा ही और होता है। सिंपली मैंने ऑयल ले लिया, थोड़ा सा ऑयल लेना है, उसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट डालना है। अगर आप खाली लहसुन भी डालना चाहें चॉप करके तो वो भी बहुत अच्छा रहता है। तो मैंने कहा आप कौन चॉप करे, बस पिसा हुआ रखा है यही डाल देते हैं। तो मैंने इसमें डाले जी तीन अदरक टमाटर का पेस्ट। पेस्ट आप लोगों ने बना लेना है। हरी प्याज मैंने डाल दी है। अच्छा जी यहाँ पे मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पे डाला जी एक चम्मच टिक्का मसाला। इतने मज़े का पास्ता बना था ना, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस तरह। थोड़ी सी कुटी हुई मिर्चें डाली थी, थोड़ी सी लाल मिर्चें, थोड़ा सा मिर्चों में ना मेरा हाथ ज़्यादा ही आगे चला गया था, थोड़ी सी स्पाइसी हो गई थी।
लेकिन वो स्पाइसीनेस बहुत मज़े का लग रहा था, ज़ुबान को बहुत अच्छा लग रहा था। यहाँ मैंने डाला थोड़ा सा चिकन पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्चें और थोड़ी सी मैंने इसमें डाली है ब्लैक पेपर। अच्छा नमक आप लोगों ने ध्यान से डाला, नमक मैंने अंदाजे से ही डाला था लेकिन माशाल्लाह परफेक्ट बैठा तो <laughs> बैठा। तो यहाँ पे जी मैंने इसमें थोड़ा सा नमक भी डाल दिया था क्योंकि रोज़े में तो टेस्ट नहीं कर सकती थी ना। तो बस ये कि अल्हम्दुलिल्लाह वैसे भी मैं जब भी कुछ बनाती हूँ तो माशाल्लाह नमक मिर्च जो है ना वो पूरा परफेक्ट ही होता है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा डाला है ऑरिगेनो और थोड़ा सा मैंने इसमें डाल दिया था सोया सॉस, चिली सॉस और मैंने थोड़ा सा डाला था इसमें चिली गार्लिक सॉस। केचप है, अगर आप केचप डालना चाहें तो डाल दें, केचप नहीं भी डालेंगे ना तब भी बहुत मज़े का बनेगा। थोड़ी थोड़ी सी ना मेरे गले में पता नहीं खराश सी हो रही है तो आप इग्नोर कर दीजिएगा प्लीज़। रोज़े में जो है ना मुझे वॉइस ओवर करना था हस्बैंड और बच्चों के आने से पहले, तो यहाँ पे मैं वॉइस ओवर कर रही थी ताकि आप लोगों के साथ एक प्यारी सी वीडियो व्लॉग शेयर कर सकूँ। थोड़ा सा मैंने डाल दिया जी विनीगर सिरका। तो अच्छा जी यहाँ पे मैंने डाल दिया थोड़ा सा चिली गार्लिक। सारे इंग्रेडिएंट्स मैंने आपको बता दिए, कम ज़्यादा आप अपनी मर्ज़ी से कर सकते हैं जितना आप स्पाइसी पसंद करते हैं। अच्छा मेरे पास रखे हुए थे तीन अदद, तीन अदद कोफ्ते नहीं रखे हुए थे, कोफ्ते रखे हुए थे दस बारह। तो मैंने कहा मैंने खाना है, मेरे बेटे ने खाना है और छोटे बेटे ने खाना है। हस्बैंड तो लाइक ही नहीं करते ये पास्ता शास्ता ये सब चीज़ें, पिज़्ज़ा खा लेते हैं तो वो पास्ता वगैरह इतने शौक से खाते ही नहीं है, बल्कि कभी कभी अगर ज़बरदस्ती एक चम्मच प्यार से दे दूँ मुँह में तो खा लेते हैं। तो मैंने डाल दिए जी यहाँ पे कोफ्ते, मीट बॉल्स को डाल के अच्छे तरीके से भूना। और ये जी हमारा सलांटी पास्ता, अच्छा कॉलसन का ही पास्ता ना काफ़ी क्वांटिटी में ज़्यादा होता है, मतलब बरकत होती है इसमें। तो ये मेरे ख्याल से टू हंड्रेड का है, तो ये टू टाइम्स पक गया, पक जाए अगर तो और क्या चाहिए। तो अच्छा है, आप लोग लेना चाहें तो ले सकते हैं और जो है ना क्वालिटी वाइज भी अच्छा है। तो यहाँ पे जी हमारा पास्ता हो गया डन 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 डन। अब इसमें थोड़ा सा आप हरा धनिया डाल दें। अच्छा मैंने अपनी बेटी के लिए ना पहले थोड़ा सा पास्ता वाइट निकाल दिया था, फिर उसमें दूसरा मिक्स करके मतलब आपको बता रही हूँ कि अगर आपके घर में बहुत छोटे बच्चे हैं तो आप इस तरीके से मैनेज कर सकते हैं। यहाँ बन रहे थे जी दही भल्ले और यहाँ पे मैंने चटनी पहले से निकाल के रख ली थी। अच्छा ना दही थोड़ी सी पतली हो गई थी तो आप लोगों ने इसको छोड़ देना है क्योंकि मैंने अभी इसमें और दही ऐड करनी है और हस्बैंड लेने गए थे दही, तो मैंने कहा अगर मैं उनके इंतज़ार में रहूँगी तो रोज़े का टाइम जो है अफ्तारी का हो जाएगा और फिर वीडियो नहीं बन सकेगी। फटाफट मैंने जो है ना ये शूट कर लिया आपके साथ। थोड़ा सा मैंने इसमें चाट मसाला डाला है, नमक डालना चाहे आपकी मर्ज़ी है क्योंकि ये बूंदियाँ जो होती है ना बाज़ार की, इसमें भी नमक होता है तो आप लोगों ने देख लेना है। बाकी अगर आप लोग टमाटर प्याज जो भी ऐड करना चाहें कर लें, मेरे हस्बैंड को इतना कोई पसंद नहीं है, बहरहाल मैंने यही डाल दिया था इसमें। यहाँ पर जी मैंने एक कढ़ाई रख ली थी और कढ़ाई को मैंने आज ये किया खूब अच्छे तरीके से इसका जो है ना मेक ओवर किया, इसको साफ़ सुथरा किया और मैंने यहाँ पे नया ऑयल डाला। थोड़ा सा ऑयल रह गया था और मैंने उसको ना डिस्कार्ड कर दिया। अच्छा मैं ना सोच रही थी कि ना मुझे एयर फ्रायर ना ले लेना चाहिए क्योंकि एयर फ्रायर की अगर बात की जाए ना कि जी बिजली बहुत ज़्यादा खाता है तो मेरे हिसाब से दो हज़ार रुपये का तो ये ऑयल भी लग गया होगा। तो अगर दो हज़ार रुपये बिजली में ऐड कर दिया जाए तो ज़्यादा बेहतर है, हेल्दी चीज़ें बनती है उसमें, लेकिन बच्चों को फ्राइंग बहुत पसंद होती है। बहरहाल एक ही महीना होता है ये रमज़ान का जिसमें सबने अपने चस्के पूरे करने होते हैं। तो यहाँ जी मैं बना रही थी कतली वाले पकौड़े, इतने मज़े के बने थे ना, कुछ चीज़ें मैंने इसमें डाली हैं जिससे ना मैं कहती हूँ बहुत ही मज़ा आ गया। यहाँ पे मेरे पास एक कनौर का जो था ना वो जो लगाते हैं क्रम्स के ऊपर, मैंने आपके साथ एक वीडियो में शेयर भी किया है।
वो मैंने इसमें डाला एक चम्मच भर के, बेसन डाला दो चम्मच और इसमें ना जो मैदा भी मिक्स हुआ हुआ है, थोड़ा सा मैंने डाला ज़ीरा, थोड़ा सा मैंने इसमें डाला चिकन पाउडर और चाट मसाला डाला, नमक डाला। इतने मज़े के ये बने थे, बहुत मज़े के बने। थोड़ी मैंने हल्दी भी डाली है। हल्दी आपको पता है कि बहुत अच्छी होती है हमारी हमारी सेहत के लिए। हल्दी यूज़ कर लिया करें, <clears throat> बच्चों को भी करवाया करें साथ। सॉरी यार, गला ख़राब हो रहा है। और यहाँ पे जी हम लोगों ने फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लेना, कोई सोडा शोडा, कोई बेकिंग पाउडर कुछ भी नहीं डालना आप लोगों ने, सिंपली इसको कुक करना है। अच्छा, इसका कुक करने का रूल मैं आपको बता दूँ कि जब आप इसको कुक करने में जल्दी निकाल लेते हैं ना इन पकौड़ों को, तो ये सौगी हो जाते हैं। अगर आप थोड़ा सा ज़्यादा देर इसको पका लेंगे ना नॉर्मल आंच पे, तो फिर ये सोगी नहीं होते और ऑयल भी ज़्यादा जो है ना एब्जॉर्ब नहीं करते। तो यहाँ पे जी मैंने एक एक करके कतलियों को डाला इसकी, और इतनी ज़्यादा जो है ना मुझे इस टाइम जल्दी हो रही थी ना, क्योंकि टाइम जो है ना तकरीबन इस वक्त जो है ना पूरे बारह मिनट रह गए थे और बच्चे बार बार मुझे बताए जाए थे बारह मिनट, ग्यारह मिनट। मैंने कहा यार बस जल्दी जल्दी बना दूँ। फिर एक पूर जो है वो मैंने पकौड़ों का अपने लिए बनाया था, दूसरे वाले पकौड़े। और बहुत बदपरहेज़ी हो रही है आजकल, लेकिन ये इस बदपरहेज़ी में भी ना अपने आप को मैनेज करना है, कंट्रोल करना है। साथ साथ ग्रीन टी, कावा वगैरह ये लोग आप लोग साथ ज़रूर लेते रहें। थोड़ी सी हल, हल्की फुल्की वॉक भी कर लिया करें। नमाज से भी आपकी प्रॉपर एक्सरसाइज हो जाती है। तो ये कि कोशिश करें मुकम्मल तौर पे जो है ना अपना ख़याल रखें और नमाज़ वगैरह ज़रूर अदा करें। यहाँ पे जी मैंने पकौड़े सिंपली रेडी कर लिए थे। बचा बचा हुआ जो मिक्सचर होता है उसी में मैंने डाल डूल के बस बना लिया था। थोड़े से आलू डाल दिए थे और यहाँ पे जी मेरे पकौड़ों का मिक्सचर भी रेडी हो गया था। अच्छा, कुछ चीज़ें रह जाती हैं अगर तो माज़रत है, क्योंकि अफ़तारी का जो टाइम आपको पता है मखसूस होता है तो फिर बड़ी मुश्किल हो जाती है और पहले से भी बना के हर चीज़ नहीं रख सकते। ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ कि ये फूलना शुरू हो गया, तो आप लोगों ने इतना इसको कुक करना है। यहाँ माशाल्लाह माशाल्लाह हमारा दस्तरखान सज चुका है। तो I hope कि आप लोगों को मेरी वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। पास्ता ज़रूर ट्राई कीजिएगा एक दफ़ा और मिलते हैं हम किसी नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज़ मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच. जज़ाकल्लाह खैर। अल्लाह हाफिज़।